नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel total learning पे। आज की इस वीडियो में हम तो paramedical से रिलेटेड प्रैक्टिस सेट आपको करवाने वाला हूँ, जो कि आपको हिंदी से और बिल्कुल vvi क्वेश्चन से अगर आप इसे रट लेते हैं तो इससे प्रश्न आने के 99.9% संभावना है, तो आप इसे ज़रूर याद कर लें। और यहाँ पर जो क्लासेस डेली आपको दी जाती है, क्लासेस छः बज के दस मिनट पर सुबह में डेली आपको स्टार्ट कर दे दिया जाता है। किसके द्वारा? By Vishal sir. Class start करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, क्योंकि इसका नोटिफिकेशन आपको एवरी डे मिलता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो हिंदी है, तो हिंदी में पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शब्द में उपसर्ग नहीं लगा है? निम्न में से किस शब्द में उपसर्ग नहीं लगा है? ए अधिशासी, बी प्रशंसा, सी विनाशा, डी प्रत्याशा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर अपना दें। हाँ, तो ये देखिए इसका करेक्ट आंसर आपको समय दिया जाएगा मात्र तीस सेकेंड। तीस सेकेंड में आपको करेक्ट आंसर देना है। बहुत ही अच्छा आप लोगों ने बी का जवाब दिया, बहुत ही अच्छा आप लोग जवाब दे रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द अशुद्ध है? ए आशीर्वाद, बी गुरु, सी मयंक, सी मयंक, डी बधाइयाँ। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो आप लोग आंसर दें। तो 62 नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा क्या? तो 62 नंबर का ए होगा। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा आप लोग जवाब दे रहे हैं। इस तरह, इसी तरह से आप लोग जवाब देते रहें। थर्ड नंबर क्वेश्चन है, सही विलोम शब्दों चुनिए। सही विलोम शब्द क्या होगा? मानव का विलोम शब्द सही क्या होगा? ए में दानव, बी दैत्य, सी राक्षस, डी, डी में पुरुष। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो आप थ्री नंबर क्वेश्चन का आंसर देंगे तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? हाँ, तो ये देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? दानव। क्या हो जाएगा? दानव। ये ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट आंसर होगा। फोर नंबर क्वेश्चन है, सही विकल्प चुनिए। सर्वज्ञ, सर्वज्ञ का मतलब क्या होता है? यहाँ पर जो ये क्वेश्चन पूछा गया है वो आपको अनेक शब्दों को एक शब्द से क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पर आपको एक शब्द दिया है, उसका अनेक शब्द क्या होगा इसके बारे में पूछा गया है। तो ए जिसे सब विषय में जानकारी हो, बी जो सब जगह व्यापक हो, सी सी जो सर्वाधिक विस्तृत हो, डी जिससे बहुत सी भाषाओं का ज्ञान हो। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो 64 नंबर का करेक्ट क्या होगा?
64 नंबर का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, जिसे सब विषय में जानकारी प्राप्त हो। अगला क्वेश्चन है, पांचवा नंबर क्वेश्चन है क्या? तो पांचवा नंबर क्वेश्चन देख लीजिए, निम्न में से कौन सा विकल्प किरण का पर्यायवाची नहीं है? निम्नलिखित में से पर्यायवाची आप लोग जानते हो कि पर्यायवाची का मतलब एक के अनेक बातें, जैसे कि अंशु, तो अंशु हो गया ए ऑप्शन, बी हो गया प्रकाश, सी हो गया रश्मि और डी हो गया मयूख। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो फाइव नंबर का आप लोग बताएं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। हाँ तो देख लीजिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? बी, प्रकाश। इसका क्या नहीं है? पर्यायवाची नहीं है। अगला क्वेश्चन है जलद। जलद शब्द का अर्थ है, जलद शब्द का अर्थ है क्या? इसका अर्थ है जलद शब्द का ए जन्म देने, जल देने वाला, बी जल में जन्म लेने वाला, सी जल से बना, डी उपरोक्त सभी। जलज, जलज का मतलब जल, जिस जिस शब्द के अंत में जल लग जाए मतलब कि जन्मा हुआ। तो इसका करेक्ट आंसर 66 का क्या हो जाएगा? 66 नंबर का करेक्ट आंसर बताएं, आपको बता दिया गया है जलज शब्द का क्या अर्थ है। इसका मतलब इसका करेक्ट हो जाएगा बी, जल में जन्म लेने वाला। यहाँ पर जे लिखा गया, आप लोग ज कर लीजिएगा, जल में जम, जन्म लेने वाला। सेवन नंबर क्वेश्चन क्या है? तो सेवन नंबर क्वेश्चन में निम्नलिखित मुहावरों के लिए सही विकल्प चुनिए। नीचे में कुछ मुहावरे हैं, उनका क्या करना है? सही विकल्प चुनना है। तो ये मुहावरा आपका जो दिया गया है वो कौन सा मुहावरा है? पेट में दाढ़ी बनाना। पेट में, ये आपका मुहावरा है, पेट में दाढ़ी बनाना, पेट में दाढ़ी बनाना। आप लोग इसको लिख लीजिएगा, मिस्टेक हो गया है टाइपिंग में, तो आप लोग इसको लिख लीजिएगा। पेट में दाढ़ी बनाना का मुहावरा क्या होगा? तो इसका ए नंबर ऑप्शन में छोटी आयु में विद्वान होना, बी गुप्त बात छिपाना, सी भेद न लगने देना, डी कपटी होना। तो 67 नंबर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो 67 नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा, आप लोग आंसर देते रहें, बहुत ही अच्छा आप लोग जवाब दे रहे हैं और इसका भी आप लोग करेक्ट आंसर देते रहें। तो सेवन नंबर का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, छोटी आयु में विद्वान होना। ये किसका मुहावरा है? पेट में दाढ़ी होना, उसका मुहावरा होता है छोटी आयु में विद्वान होना। एट नंबर क्वेश्चन क्या गया है? तो एट नंबर क्वेश्चन है दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक पदों को मेल को क्या कहते हैं? दो या दो से अधिक पदों को मेल को क्या कहते हैं? ए में प्रत्यय, बी उपसर्ग, सी समास, डी संधि। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा एट नंबर का? तो एट नंबर का करेक्ट आंसर जल्दी से आप लोग आंसर देते रहें।
तो 68 नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। बहुत ही अच्छा, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, बिल्कुल इसी तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप लोग को जो बताया जा रहा है बस उसे आप अच्छी तरह से याद कर लें और उसे समझते रहें। जहाँ भी आपको दिक्कत हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो इसका क्या हो जाएगा, तो 68 नंबर, इसका जो 8 नंबर का करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, समास। फिर अगला क्वेश्चन है, निर्धन शब्द में कौन सी संधि है? निर्धन जो शब्द है उसमें कौन सी संधि है? ए विसर्ग, बी स्वर, सी व्यंजन। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो आप लोग इसका आंसर देंगे, निर्धन में कौन सा संधि नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए विसर्ग। विसर्ग में जो है क्या है? निर्धन संधि है। विसर्ग में कौन सा संधि है? निर्धन में विसर्ग संधि है। अगला क्वेश्चन टेन नंबर क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है आज का, निम्न में से स्त्रीवाचक शब्द कौन सा है? स्त्रीवाचक कहने का मतलब उससे स्त्री का बोध हो, फीमेल का बोध हो, तो वो कौन करेक्ट है? तो ए में बाला, बी छात्र, सी में है शिव और डी में है महाशय। तो टेन नंबर का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो टेन नंबर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए बाला। क्या हो जाएगा? बाला। बाला जहाँ पर लास्ट में आ लगता है, जैसे कि छात्र होता है, ये होता है पुरुषवाचक, यही में छात्रा लग जाएगा तो क्या हो जाएगा? स्त्रीवाचक। तो इसी प्रकार में ये है बाल, तो इसका हो गया बाला। तो ये इसका आज का इतना ही रहने दें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसे शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे यहाँ पर जुटें और डेली आकर यहाँ पर लाइव क्लास का आनंद लें और साथ ही साथ paramedical एंट्रेंस एग्जाम में डेढ़ सौ रैंक के अंदर में आने का मौका मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।